Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं class 12th applied mathematics chapter fifth का लास्ट एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 5.4। इससे लास्ट हमने जो है एग्जांपल्स डिस्कस किए हैं एक्सरसाइज 5.4 से पहले, तो अब हम हैं इसके क्वेश्चन नंबर 1 पर एक्सरसाइज 5.4 पे। देखो लास्ट अगर आपने एग्जांपल्स देख लिए तो वेल एंड गुड है, नहीं देखे तो एक बार जरूर देखो। एग्जांपल से आपका जो बेसिक कंसेप्ट है वो और ज्यादा डेवलप होगा और काफी अच्छे वाले एग्जांपल्स दे रखे हैं यहाँ पर, है ना। तो 5.4 का फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, जो कह रहा है find the second order derivative. अब I hope आप लोगों ने Introduction पार्ट भी देखा और एग्जाम्पल भी देखे, तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना आपको आता है सभी को। इन क्वेश्चंस में भी वही फाइंड करना है। तो फर्स्ट देखो आप, अगर आप ये जो गिवन इक्वेशन है इसको हम y मान लेते हैं, चलो ना फंक्शन मान लो या y मान लो, y equals to x square plus three x plus two. सबसे पहले इसका क्या निकालना है, फर्स्ट ऑर्डर से क्या निकलेगा, dy by D x. आपको क्या करना है, डेरिवेटिव करना है इसका, differentiate with respect to x। अब देखो एक्स स्क्वायर का क्या होगा, पावर आ गया और एक्स की पावर में से वन कम मैंने सिखाया आपको। थ्री एक्स का क्या होगा, थ्री का थ्री और एक्स का वन, तो ये हो गया इसका फर्स्ट ऑर्डर। अब अगेन आपको इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। अब होगा d square y by d x square, ठीक है, इसको बोलते हैं सेकंड ऑर्डर। तो टू एक्स का टू और एक्स का क्या हो जाएगा वन और थ्री का हो जाएगा जीरो कांस्टेंट का, तो कितना हो गया टू आपका आंसर हो गया। हम इसको y डबल डैश ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना, और ऐसे भी लिख सकते हैं। सेकंड देखो, y equals to x cube minus five x square plus three x plus four, ठीक है। सबसे पहले dy by D x, यानी कि हम कर रहे हैं यहाँ पर differentiate with respect to x, three x square हो जाएगा माइनस फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। पावर आगे आ गई, ओ ओ ओ ओ पावर आगे रहना भूल गए। जैसे यहाँ पावर आई, यहाँ आगे पावर आएगी तो टू फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो टेन एक्स होगा ये ना, और प्लस में ओनली थ्री। अब again differentiate d square y by d x square, इसको बोलते हैं सेकंड ऑर्डर। अगर ये थर्ड ऑर्डर बोलता तो एक बार और कर देते इसी के बाद। तो यहाँ करेंगे तो पावर आगे आएगी थ्री टू जा सिक्स एक्स और माइनस टेन एक्स का वन और थ्री का जीरो। क्लियर। नेक्स्ट देखो, y equals to log x, तो सबसे पहले dy by d x, log x का क्या होता है, वन बाय एक्स होता है। अब जब d square y by d x square करेंगे तो मैंने कैसे सिखाया, वन अपॉन एक्स का क्या होता है, एक्स ऊपर जाएगा तो पावर में माइनस वन, पावर आगे आती है और पावर में से एक माइनस होता है, ये कंसेप्ट है। तो माइनस का एक्स और माइनस का टू, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ minus one upon x square, ठीक है। तो आंसर आ गया इसका minus one upon x square. कैसे आया ये सिखा दिया मैंने आपको, ठीक है। आगे देखो, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ देखो, अब पहले dy by D x करेंगे तो लॉग और इसका फंक्शन क्या होता है, इसका वन अपॉन लॉग एक्स यही होता है। अब ये जो लॉग एक्स दे रखा है इस फंक्शन का भी डिफरेंशिएट करना है, तो लॉग एक्स का क्या होगा, वापस से वन बाय एक्स, यानी कि आपका हो गया ये one upon x dot log x, यही हुआ, ठीक है। अब इसका अगेन डेरिवेटिव होगा तो इसको अपन you upon we मान सकते हैं, d square y by d x square. तो you upon we का कैसे करते हैं, पहले यू को डेरिवेटिव करते हैं, यू का डेरिवेटिव करते हैं और वी को एज it is रख देते हैं, तो हम भी रख देते हैं यहाँ पर एज it is, minus फिर यू को एज it is रखते हैं और वी का करेंगे इस बार x dot log x का डेरिवेटिव अपॉन में वी का होल स्क्वायर, यानी x dot log x और इसका होल स्क्वायर। अब मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड पर ले लेता हूँ, एक सेकंड एक सेकंड, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन चल रहा है हमारा, ये फोर्थ। अब क्या होगा देखना, d square y by d x square equals to one का डेरिवेटिव करेंगे तो कांस्टेंट है तो ये जीरो हो जाएगा, तो पूरा जीरो हो गया, केवल ये बचा माइनस यहाँ। अब यहाँ डेरिवेटिव करेंगे तो ये u into we से होगा, तो u as it is रखा, v का करेंगे तो log x का क्या होता है one by x plus log x को एज it is रखा, x का करेंगे तो वन और अपॉन में x dot log x का whole square. X x cancel out हो गया तो वन प्लस लॉग x और अपॉन में x dot log x इसका होल स्क्वायर, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया फाइनल। क्लियर है यहाँ पर सभी को? आगे देखते हैं fifth case, y equals to given है आपको log x upon x, ये भी u upon v से सॉल्व हो जाएगा। पहले d, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, डबल डेरिवेटिव कर दिया अपन ने यहाँ पर, ओके। हाँ, dy by D x करेंगे, पहले u upon we लगाएंगे, तो पहले u का डिफरेंशिएट करेंगे तो मैं लगा देता हूँ ऐसे डैश करके लिख देता हूँ ना, माइनस फिर x का डेरिवेटिव करेंगे और log x को एज it is और अपॉन में इसका होल स्क्वायर। Log x का क्या हो जाएगा वन बाय एक्स और फिर ये x minus x का कितना हो जाएगा one, x x cancel out हो गया, one minus log x upon x square. ये क्या है, u upon we है एक तरीके से, ठीक है। अब इसका फिर से डेरिवेटिव करना है अपन को, ठीक है। तो आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर, फिफ्थ वाला कर रहे हैं अपन, dy upon d x तो है ये one minus log x upon x square, ठीक है। यहाँ देखो u upon we से करेंगे, d square y by d x square, तो वन माइनस लॉग एक्स का डेरिवेटिव और x square as it is, फिर एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव और one minus log x as it is और अपॉन में v का फिर से होल स्क्वायर।
अब देखो वन का तो जीरो हो जाएगा और लॉग एक्स का वन बाय एक्स हो जाएगा और मल्टीप्लाई में बाहर एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा और ये one minus log x, x की पावर फोर, ठीक है। इसको ले लेते हैं अपन नेक्स्ट स्लाइड पर फिर से। ओके आगे देखो, ये माइनस है, इस एक्स से एक एक्स चला गया, कितना बचा यहाँ पर, माइनस का एक्स बचा, माइनस का टू एक्स और वन माइनस लॉग एक्स और ये नीचे एक्स की पावर फोर। इनमें से अपन माइनस एक्स कॉमन ले लें तो क्या बचेगा, यहाँ पर वन बचेगा और यहाँ पर प्लस का two, one minus log x upon में एक्स की पावर फोर, ये कैंसिल आउट हो गया, एक्स की पावर क्यूब बचेगी। फाइनली देखो क्या बचा, वन प्लस इसको मल्टीप्लाई कर दो, two minus two log x और अपॉन में एक्स क्यूब। ओपन करते हैं, टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री, तो ये हो गया three minus two log x और अपॉन में एक्स क्यूब। ये लो, क्लियर है। कौन सा वाला किया था अपन ने, ये फोर्थ, नहीं नहीं कौन सा कर रहे थे अपन, ये वाला फोर्थ था कि फिफ्थ था, फिफ्थ था, y equals to log x upon x. Okay fifth one complete हुआ है ना। अब आ जाओ आप सिक्स पर, y equals to two x plus one और ये two x plus three, u upon v से सॉल्व होगा, dy upon d x, तो टू एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव और नीचे वाली value as it is minus two x plus three का डेरिवेटिव और ऊपर वाली वैल्यू इस बार एज इट इज और अपॉन में टू एक्स प्लस थ्री इसका होल स्क्वायर। इसका डेरिवेटिव क्या होगा, ओनली टू होगा और ये two x plus three as it is minus इसका डेरिवेटिव भी टू होगा और ये two x plus three as it is और अपॉन में टू एक्स प्लस थ्री इसका होल स्क्वायर। इसको ओपन कर दो, टू टू ज़ा फोर एक्स प्लस टू थ्री ज़ा सिक्स माइनस टू टू ज़ा फोर एक्स माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री इसका होल स्क्वायर। एक सेकेंड, ये टू हो गया और ये टू एक्स प्लस थ्री क्यों लिख दिया मैंने, ये वन है यहाँ पर यार, इसको सही कर लो थोड़ा सा। इसका किया और ये नीचे वाली वैल्यू एज इट इज है, इस बार नीचे वाली वैल्यू का किया टू एक्स प्लस थ्री का टू, एक्स का वन होता है थ्री का जीरो और ऊपर वाली value as it is put कर दी plus three plus one. Clear है यहाँ पर, टू टू ज़ा फोर एक्स होगा, टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया, फिर माइनस का टू टू ज़ा फोर हो गया और फिर माइनस का टू हो गया, फोर एक्स से फोर एक्स कैंसिल आउट हो गया। कितनी वैल्यू बची देखना आपके पास डी वाई डी एक्स की, सिक्स में से टू गया तो four upon two x plus three और इसका होल स्क्वायर। अब इस वैल्यू का फिर से अगेन करेंगे अपन, एक सेकेंड, हाँ सिक्स पार्ट चल रहा है और अपना d y upon d x निकला फोर अपॉन थ्री और इसका होल स्क्वायर। अब फोर कांस्टेंट है, चाहो तो बाहर रख दो, चाहो तो कोई इशू नहीं है। U अपॉन we को सॉल्व करना है आपको ना, तो कैसे सॉल्व करेंगे, d square y by d x square, u का डिफरेंशिएट करेंगे फोर का और टू एक्स प्लस थ्री का whole square as it is minus two x plus three whole square, इसका डेरिवेटिव करेंगे और ये एज इट इज और अपॉन में टू एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर का फिर से स्क्वायर। अब देखो फोर का डेरिवेटिव जीरो होता है तो ये पूरा जीरो हो गया, केवल ये वाली वैल्यू बची, माइनस का फोर आगे लिख रहा हूं मैं, पावर आगे आएगी टू और फिर टू एक्स प्लस थ्री, फिर अंदर वाली वैल्यू का करेंगे टू एक्स का तो ओनली टू और अपॉन में टू एक्स प्लस थ्री का टू टू ज़ा four, d square y by d x square क्या बच गया देखो, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन, और ये टू एक्स प्लस थ्री और ये टू एक्स प्लस थ्री और पावर में फोर, थ्री बचेगा only, minus sixteen upon two x plus three की पावर क्यूब। क्लियर है यहाँ पे? So this is complete six part. Okay, last देखते हैं सेवेंथ। अब देखो रूट में जो भी वैल्यू होती है उसका कैसे करते हैं, मैंने आपको सिखाया है। रूट में अगर कोई वैल्यू है इसका मतलब x की पावर में हाफ है, इसका जब डेरिवेटिव करेंगे तो पावर आगे आएगी और इस पावर में से माइनस वन होगा तो x की पावर माइनस हाफ बचेगी। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one upon two root x, ऐसे लिख सकते हैं ना, x की पावर हाफ है तो नीचे लिखेंगे तो पॉजिटिव में हो जाएगी और हाफ का मतलब होता है रूट। तो यहाँ भी यही करो, आप डायरेक्टली पुट कर सकते हो आप d y upon d x upon two root, भाई जैसे रूट के अंदर यहाँ एक्स है वैसे यहाँ पर ये है। अब अंदर वाली वैल्यू का भी करना पड़ेगा आपको, तो वन का तो जीरो और माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस का टू एक्स, दोनों कैंसिल आउट हुए, कितना बचा minus x upon root one minus x square. अब ये u अपॉन we है, डबल डेरिवेटिव लगा दो d square y by d x square, minus तो कॉमन है बाहर, उसको छोड़ो, u अपॉन we को करो, पहले u का करेंगे तो x का करा तो वन आ गया डायरेक्टली और v as it is minus, इस बार x as it is put करेंगे और इस वाली वैल्यू का करेंगे, फिर से रूट की वैल्यू है तो मैंने बताया था रूट की जो भी वैल्यू उसका डेरिवेटिव कैसे होता है one upon two root one minus x square और फिर अंदर वाली वैल्यू का minus two x bracket close और अपॉन के अंदर आ गया आपके पास root one minus x square इसका होल स्क्वायर। ठीक है, पूरी वैल्यू को अपन ले चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
Wait a minute, okay हाँ, तो d square y by d x square equals to seven चल रहा है ये आपका, माइनस बाहर है, इसको छोड़ो, वन से मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा root one minus x square, two से टू कैंसिल हो गया, माइनस माइनस कितना हो गया प्लस एक्स और एक्स कितना हो गया एक्स स्क्वायर अपॉन में है root one minus x square और अपॉन में यहाँ एलसीएम है और उसके नीचे है root one minus x square का होल स्क्वायर, तो one minus x square only बचा। यहाँ अगर अपन एलसीएम लेंगे तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये प्लस में एक्स स्क्वायर अभी है, अपॉन में root one minus x square और ये वाली value one minus x square. अब आप देख लो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। फाइनली क्या बचा, मैं ऊपर लिख देता हूँ यहाँ पर, एक मिनट, ओके हाँ, तो ये नेगेटिव का वन अपॉन, देखो यहाँ पर पावर में हाफ है और यहाँ पर पावर में वन है, उन दोनों को अपन ऐड कर दें तो पावर कितनी हो जाएगी आपके पास थ्री बाई टू हो जाएगी भाई, हाफ पावर और वन पावर सेम बेस पे पावर ऐड हो जाती है ना, तो वही, तो ये हो गया आंसर सेवेंथ का। So this is complete question number one for exercise 5.4।